नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका partical technician चैनल में। तो आज का जो टॉपिक होने वाला है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज हम देखेंगे कि कैसे डिजिटल ANEMOMETER के थ्रू हम एयर की जो वेलोसिटी होती है, हवा का जो वेग होता है, या आम बोलचाल की भाषा में जिसे हम c.f.m के नाम से जानते हैं, वो कैसे निकाला जाता है ANEMOMETER के थ्रू। तो मेरे पास एक बॉक्स है जिसमें ANEMOMETER है, तो ये उसकी ऑपरेशन मैनुअल है जिसके अंदर इसका जितना भी फीचर्स या स्पेसिफिकेशन है सब लिखे हुए हैं। तो आज हम जानेंगे कि कैसे इसका यूज किया जाता है और कैसे किसी प्लेस पे हम एयर की जो वेलोसिटी होती है उसको माप सकते हैं या निकाल सकते हैं। जो आप सामने देख पा रहे हैं ये है कैलिब्रेशन सर्टिफिकेट। एक मीटरोलॉजी में एक कैलिब्रेशन एक टर्म होता है जिसमें हम क्रॉस चेक करते हैं ऐसे डिवाइसेस का जो मेज़र करती हैं किसी भी चीज़ का। तो एक इसकी एक्यूरेसी, एक एक्यूरेसी जो होती है उसकी जांच की जाती है क्रॉस चेक करके दूसरे डिवाइस के साथ कि इसकी जो रीडिंग देने की एक्यूरेसी है वो कितनी सही है। तो आपके सामने जो है ये मॉनिटरिंग और ऑपरेटिंग डिवाइस है ANEMOMETER का एक हिस्सा, क्योंकि इसके दो पार्ट हैं। तो पहला पार्ट ये है जो मॉनिटरिंग और ऑपरेटिंग डिवाइस है। दूसरा जो पार्ट है वो है प्रोब, जिसके थ्रू एयर पास होती है और ये एक फ़ैन की तरह है जिसमें से हवा पास होती है और ये रोटेशन करता है। तो पहले जो मॉनिटरिंग डिवाइस है उसकी बात कर लें तो इसमें दो स्लाइड बटन है। ऊपर की तरफ जो स्लाइड बटन है वो है ऑन ऑफ का और एक होल्ड ऑप्शन। होल्ड जिससे कि हम जो रीडिंग है उसको होल्ड करके बाद में भी देख सकते हैं। नीचे की तरफ चार यूनिट्स दी गई हैं। यूनिट्स जैसे आप c.f.m जानते हैं, क्यूबिक फीट पर मिनट, उसी तरीके से कई और यूनिट है जैसे kilometre hour, feet per minute, metre per second और नोट्स। तो ये जो चार रीडिंग है इसके थ्रू आप मेजर कर सकते हैं एयर की जो वेलोसिटी है, हवा का जो वेग है। तो जो c.f.m है वो फीट पर मिनट की जो यूनिट है उससे मेजर किया जाता है और कई यूनिट्स हैं जिसको आप मेजर कर सकते हैं। तो ANEMOMETER का जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो कुछ इस तरीके का है। जब प्रोब को हम हवा के सामने रखते हैं एकदम सीध में, तो जो प्रोब के अंदर जो फ़ैन है वो रोटेशन करना स्टार्ट कर देता है और जब ये रोटेशन करना स्टार्ट करता है तो इसके जो रोटेशन से मॉनिटर पे जो डिवाइस है, मॉनिटरिंग डिवाइस, उस पर रीडिंग शो होने लग जाती है। जितना तेज़ ये घूमता है उतनी ज़्यादा रीडिंग हमें मीटर पे शो होती है और जितना कम घूमता है तो रीडिंग उतनी ही कम शो होती है। तो कुछ इस तरीके का इसका प्रिंसिपल है। आगे मैं आपको एच यू पे जो एयर हैंडलिंग यूनिट होती है तो उस पर मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे हम मेज़र कर सकते हैं एयर की वेलोसिटी को और क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, किस वजह से हम इसका यूज़ करते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये जानना भी ज़रूरी ज़रूरी है कि हम, हमको ANEMOMETER की ज़रूरत क्यों पड़ती है और क्यों हमें एयर की वेलोसिटी निकालनी पड़ती है। तो ये था एक छोटा सा ओवरव्यू ANEMOMETER के ऊपर और इसका वर्किंग प्रिंसिपल कि ये किस तरीके से वर्क करता है।
तो आप जो सामने देख पा रहे हैं ये है एयर हैंडलिंग यूनिट, जिससे कि एयर का जो फ्लो है या उसका जो प्रेशर है इंक्रीज़ करा जाता है और रूम्स तक पहुंचाया जाता है जिस रूम्स में हमको कूलिंग की ज़रूरत होती है। तो आज हम इसी में c.f.m की MEASUREMENT करेंगे या एयर की जो वेलोसिटी है ANEMOMETER के थ्रू इसी में मेज़र करेंगे। तो c.f.m मेज़र करने से पहले एक चीज़ जानना ज़रूरी है कि हमको c.f.m निकालने की ज़रूरत क्यों पड़ती है और इसका कारण क्या होता है। तो कुछ छोटे रीजंस भी हैं, जैसे कि आप सामने देख पा रहे हैं, ये इसका सरफेस एरिया है। आगे का आगे का जो सरफेस एरिया है एचयू का, इसमें फिल्टर्स लगे हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः फिल्टर्स लगे हुए हैं। इन फिल्टर्स के थ्रू जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं बहुत छोटे-छोटे, वो हमारे जहाँ हमें कूलिंग चाहिए होती है उस रूम तक नहीं जा पाते। ये फिल्टर्स उनको रोक के अपने सरफेस पे चिपका लेते हैं या इनके सरफेस पे, फिल्टर के सरफेस पे वो डस्ट पार्टिकल चिपक जाते हैं और एचयू के अंदर नहीं जा पाते या रूम्स तक नहीं पहुँच पाते। तो कुछ टाइम के बाद इस फिल्टर को साफ़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जो डस्ट पार्टिकल हैं वो धीरे-धीरे करके बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाते हैं और एक टाइम ऐसा आता है जब फिल्टर्स का जो एरिया है आगे का वो ब्लॉक हो जाता है और वो एयर को अच्छी तरीके से पास नहीं कर पाता। तो एयर का जो ब्लॉक होने का एक छोटा रीज़न है वो है फ़िल्टर का साफ़ ना होना, पर ये एक छोटा रीज़न है। दूसरा रीज़न है जो एचयू के अंदर हमारी मोटर और जो ब्लोअर होते हैं वो आपस में कनेक्ट होते हैं बेल्ट के थ्रू। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप ये सामने देख पा रहे होंगे, ये आप इधर की तरफ से ये आप मोटर देख पा रहे हैं और ये है ब्लोअर। तो इसके बीच में जो आप देख पा रहे हैं ब्लैक कलर की, ये है बेल्ट, जिसके वजह से ये रोटेशन करता है। तो कभी-कभी क्या होता है, ये बेल्ट लूज हो जाती है। आप ये देख पा रहे होंगे, ये बेल्ट का जो बीच का देख पा रहे हैं हिस्सा, ये लूज हो जाती है और लूज होने के बाद वो मोटर उतनी अच्छे से ब्लोअर को नहीं घुमा पाती हैं और उससे भी एयर का जो प्रेशर है वो डिक्रीज़ हो जाता है। पर ये भी एक छोटा रीज़न है। तो दो मैंने आपको रीज़न बताए, एक है फ़िल्टर और दूसरा है जो बेल्ट्स हैं जिसके थ्रू हमारा जो ब्लोअर है वो घूमता है। पर ये एक दो जो रीज़न है ये छोटे रीज़न है, पर हैं बहुत इंपॉर्टेंट, इनको देखना पड़ता है, वीकली चेक करना पड़ता है। दूसरा, तीसरा जो मतलब जो मेजर पॉइंट है वो ये है डक्ट। जो आप ये ऊपर डक्ट देख पा रहे हैं, इसके थ्रू एयर पास होती है किसी रूम्स के लिए। तो जब ये डक्ट्स में कई जगह पे जॉइंट्स लगे हो, होते हैं, आप सामने देख पा रहे होंगे कई जॉइंट्स के थ्रू ये डक्ट जुड़ी होती है आपस में। ये देखिए आप जॉइंट्स देख पा रहे होंगे यहाँ पर। तो इन जॉइंट्स के थ्रू ये रूम्स तक पहुँच, तो डक्ट में कई सारे जॉइंट्स हैं। तो अगर ये जॉइंट्स जहाँ पर ओपन होते हैं वहाँ पर आप इसको देख सकते हैं, बट जहाँ पर ये ओपन नहीं होते हैं जैसे सीलिंग के अंदर, तो वहाँ पर पता लगाना मुश्किल हो जाता है कि एयर डक्ट में लीकेज है या नहीं है। तो इसी को मेज़र करने के लिए हम एयर हैंडलिंग यूनिट और जो कूलिंग रूम है उसके बीच में एयर की जो फ्लो है उसका डिफरेंस देखते हैं कि कितने का डिफरेंस आ रहा है, और उसके बाद डक्ट को ठीक करते हैं। एक और जगह पे इसका यूज कर सकते हैं आप, जैसे कि कभी अगर एचयू की मेंटेनेंस होती है, चाहे वो coil wash हो या कुछ भी, उससे पहले मेंटेनेंस से पहले आप इसका एक बार c.f.m लेके दोबारा इसका जब मेंटेनेंस हो जाती है तो उसका दोबारा c.f.m लें, जिससे कि आप क्रॉस चेक कर सकते हैं कि कितने का डिफरेंस आ रहा है कि आपका एच पहले सही था या बाद में सही वर्क कर रहा है कि नहीं। तो उसके लिए आप क्रॉस चेक करने के लिए भी ANEMOMETER का यूज़ कर सकते हैं। तो ये था एक छोटा सा ओवरव्यू कि हमें क्यों ANEMOMETER का यूज़ करना पड़ता है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने मेन मुद्दे की तरफ और देखते हैं कि कैसे ANEMOMETER का यूज़ करके हम एयर की वेलोसिटी निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब देख लेते हैं इसका यूज़। तो आपने सिंपली अपना वेन प्रोब, जो ANEMOMETER का वेन प्रोब है, उसको फिल्टर के सामने रखना है और जिससे कि एयर डायरेक्टली इस पर पड़े और इसको सीधा रखिएगा। और कोशिश करिएगा कि जो वेन प्रोब है और आपके बीच में थोड़ा डिस्टेंस रहे, जिससे कि जो एयर है डायरेक्टली वेन प्रोब पर पड़े, ना कि आप एयर को रोक पाएँ, जिससे कि हमारा जो रीडिंग है वो एग्जैक्ट निकल के आएगी। तो हम क्या करेंगे, फ़िल्टर के जो चार कोने होते हैं उसमें रीडिंग लेंगे और प्लस एक इसका जो सेंटर वाला पार्ट है फ़िल्टर का उस पर रीडिंग लेंगे। तो टोटल जो रीडिंग निकल के आएगी एक फ़िल्टर पे वो निकल के आएगी पाँच रीडिंग। तो हमारे पास जो छः फ़िल्टर हैं उसमें जो टोटल रीडिंग निकल के आएगी वो थर्टी रीडिंग निकल के आएगी। तीस जो रीडिंग है उसको लेने का कारण ये है कि जो एक्यूरेसी है c.f.m आने की वो बढ़ जाती है। तो ऐसे ही हम सारे फ़िल्टर पे करेंगे। तो चलिए जल्दी से हम एक बार सारे फ़िल्टर्स की रीडिंग ले लेते हैं। आपको हर फ़िल्टर पे पाँच रीडिंग लेनी है, हमको हर फ़िल्टर पे पाँच रीडिंग लेनी है जिससे कि एक्यूरेसी c.f.m निकलने की वो ज़्यादा हो जाए। तो ऐसे ही एक एक करके सारे फ़िल्टर की रीडिंग ले लेते हैं। तो चलिए अब मैं आपको मिलता हूँ कैलकुलेशन में। चलिए दोस्तों अब इसका जो कैलकुलेशन है वो वाला पार्ट देख लेते हैं। थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है बट आपको एक दो बार देखने के बाद ये समझ में आ जाएगा। तो आपके सामने एक छोटा सा चार्ट है जिसके ऊपर मैंने फिल्टर शो कर रखे हैं, filter number one, two, three, four, five and six. ये छः फिल्टर हैं जो हमारे एच के हैं। तो हम इसमें छोटा सा कैलकुलेशन करेंगे। इसका जो क्रॉस सेक्शन एरिया होता है, जो इसकी लंबाई चौड़ाई या मतलब लेंथ और विड्थ होती है, इसको लेंगे और इसकी जो पांचों रीडिंग है, हर फिल्टर की पांच रीडिंग जो है उसको हम टोटल करने के बाद उस टोटल को, उस टोटल आई हुई air velocity को कैलकुलेशन में यूज़ करेंगे। तो चलिए मैं इसको एक बार फिलअप कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो जो रीडिंग्स ही मैंने फिलअप कर ली हैं, अब आप देख सकते हैं अपने चार्ट पे। तो ये जो आप देख पा रहे हैं 1.7 फीट ये इसकी लंबाई मतलब लेंथ, और 1.7 फीट इसकी चौड़ाई। सारे फिल्टर की जो लंबाई और चौड़ाई है, लेंथ और विड्थ सेम है। और जो इसकी रीडिंग्स हैं, जो वन टू थ्री फोर फाइव, एक फ़िल्टर के अंदर पाँच रीडिंग है, तो टोटल जो रीडिंग आई है हमारी वो तीस रीडिंग, थर्टी रीडिंग्स है हमारे पास। तो जो सारी रीडिंग्स है वो सबकी अलग अलग है। जैसे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर फोर फोर्टी फीट पर मिनट है, और जिसको जो इसकी यूनिट है वो फीट पर मिनट है, जो कि आगे मैं आपको समझाऊंगा। तो ये 440 देख पा रहे होंगे, यहाँ 700 है, यहाँ 790 है और ये 400 है। तो सब जगह अलग अलग है। तो हमको एक एवरेज निकालना पड़ेगा जिससे कि हमारी जो कैलकुलेशन है और आसान हो पाए। तो आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे ये सारा जो रीडिंग्स मैंने ANEMOMETER से फिल्टर्स पे ली थी, एच यू के फिल्टर पे ली थी, वो इस चार्ट पे है। तो चलिए अब इसका कैलकुलेशन वाला हिस्सा देख लेते हैं। तो ये है इसका कैलकुलेशन वाला हिस्सा। तो आप ये राइट हैंड साइड पे देख पा रहे होंगे, ये सारी जो थर्टी रीडिंग्स हैं जो हमने ANEMOMETER से ली थी वो मैंने यहाँ पर टोटल कर दिए हैं, क्योंकि इसका टोटल करने की वजह यह है कि हमको इसकी एवरेज रीडिंग निकालनी है। तो यहाँ पर आ रहा है nineteen thousand eight hundred ten, उन्नीस हज़ार आठ सौ दस जो आ रही है इसकी टोटल रीडिंग आ रही है, और जो ये रीडिंग्स हमने थर्टी रीडिंग्स ली थी ये वो है। तो अब हमने इसका एवरेज निकालना है, एवरेज वेलोसिटी निकालनी है। तो जो हमने अभी टोटल किया है रीडिंग 19,810, उसको हम डिवाइड कर देंगे 30 से। 30 से डिवाइड करने का रीज़न ये है कि जो रीडिंग्स हैं हमारी वो 30 हैं। जो हमने रीडिंग ली है, हमने जितनी पाँच पाँच रीडिंग हर फिल्टर पे ली थी, तो हमारे छः फिल्टर थे, तो फाइव मल्टीप्लाई बाय सिक्स तो थर्टी हो रहा है। तो ये जो थर्टी है ये रीडिंग्स हैं हमारी। तो इस रीडिंग की जो एवरेज निकलेगी हमारी air velocity की, वो उससे डिवाइड करने के बाद निकलेगी। तो एवरेज जो वेलोसिटी निकल के आ रही है वो है 660 फीट पर मिनट। ये हमारी एवरेज air velocity है। अब हमको एक क्रॉस सेक्शन एरिया लेना है फिल्टर का। तो एक फिल्टर का जो एरिया ऑफ वन फिल्टर है वो 1.7 बाय 1.7 है, मतलब जो हम मल्टीप्लाई करेंगे 1.7 मल्टीप्लाई बाय 1.7, ये इसकी लेंथ है, ये इसकी विड्थ है, लंबाई और चौड़ाई को जब हम गुणा करेंगे तब हम पे जो रीडिंग आ रही है वो ये है 2.89 स्क्वायर फीट। स्क्वायर फीट इसलिए क्योंकि जो इनकी यूनिट थी वो फीट थी, तो जब फीट और फीट आपस में जुड़ेंगे तो स्क्वायर बन जाते हैं। तो 2.89 स्क्वायर फीट, ठीक है। अब ये तो होगी एक फिल्टर की, ये वन फिल्टर की रीडिंग है, हाँ, मतलब जो वन फिल्टर का क्रॉस सेक्शन एरिया है। अब जो छः फिल्टर हैं वो उनको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमको इस रीडिंग से। तो जो हमारी रीडिंग निकल के आती है छः फिल्टर के बाद मल्टीप्लाई करने के बाद, वो है 17.34 स्क्वायर फीट। ये छः फिल्टर की रीडिंग है। टोटल ये मान लीजिए इतना एरिया जो है हमको कवर, एयर जो है वो कवर करेगी जाते वक्त। तो अब देख लेते हैं एयर फ्लो क्वांटिटी का जो मेन जो स्टेप है वो ये है कि filter filter cross section area multiply by air velocity. जो फिल्टर का क्रॉस सेक्शन एरिया है, जो टोटल हमने निकाला था फिल्टर का क्रॉस सेक्शन एरिया क्या है, ये है 17.34 स्क्वायर फीट। तो ये फिल्टर का क्रॉस सेक्शन एरिया हो गया। और एयर की जो वेलोसिटी निकाली थी हमने ये ये हो गई आपकी 660 फीट पर मिनट, ठीक है। तो इतना तो आपने समझ लिया होगा मेरे ख्याल से। अब इसके बाद देख लेते हैं जो मेन पार्ट है वो ये है कि air flow quantity equal to 11,444। ये अप्रॉक्स है, मतलब कि इसमें पॉइंट कुछ और भी था तो मैंने एग्जैक्ट लिखा नहीं है पूरा, तो ये इतना हमारा क्यूबिक फीट पर मिनट आ रहा है। जो हमारी जो ये स्क्वायर फीट और यहाँ पर फीट था, ये जुड़ने के बाद क्यूब बना देता है, क्यूबिक फीट हो जाता है और पर मिनट यूनिट ऐसी की ऐसी ही आ गई है। तो जो हमारा c.f.m निकल के आया है वो निकल के आया है 11,444। तो यहाँ पर हमारी जो कैलकुलेशन है वो कंप्लीट हो चुकी है। हमारा जो c.f.m निकला है वो निकला है 11,444 c.f.m। तो ये हमारा AHU का c.f.m निकल के आ चुकी है। तो हमारे AHU का जो c.f.m है वो निकल के आ चुका है, जो कि है 11,444 c.f.m। तो आप ही, आप भी इसी फॉर्मूले के थ्रू किसी AHU का या किसी और प्लेस का c.f.m निकाल सकते हैं, एयर की वेलोसिटी माप सकते हैं। थोड़ा डिफरेंस हो सकता है, अप्रॉक्स निकल के आएगा, ज़रूरी नहीं है कि एग्जैक्ट ही निकल के आए। आप इस फॉर्मूले को लगा सकते हैं और हो सकता है कहीं पे कुछ डिफरेंस निकल के आए या आपका जो प्लेस है वो कुछ अलग है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आपको इस वीडियो से थोड़ा सा अंदाज़ा मिल जाएगा कि किस तरीके से आपको c.f.m या ANEMOMETER का यूज़ करते हुए c.f.m निकालना है और कौन सा फॉर्मूला उस पर लगाना है। तो आई होप इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आप मेरे telegram चैनल से जुड़ना चाहते हैं जहां पर मैं daily quizzes, question answer, HVAC field से रिलेटेड डायग्राम और पीडीएफ डालता रहता हूं, अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो बस आपने एक सब्सक्राइब वाला बटन दबाना है और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस का आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको अगली वीडियो के लिए, तब तक के लिए गुड बाय।